Good morning students, welcome to Shri Academy online study platform for class third. Myself Rajnath Pathak. आज हम आप लोगों को पाठ तीन समय का मूल्य से प्रश्न उत्तर की जानकारी देंगे। पाठ तीन समय का मूल्य, प्रश्नोत्तर, प्रश्नों के उत्तर दो। प्रश्न क, समय को कीमती क्यों माना गया है? प्रश्न क, समय को कीमती क्यों माना गया है? उत्तर, समय मूल्यवान होता है। कोई भी चीज खोकर दोबारा प्राप्त की जा सकती है, किंतु समय जो हाथ से निकल गया फिर वापस नहीं आता, इसलिए समय को कीमती माना गया है। रिपीट अगेन, समय मूल्यवान होता है, कोई भी चीज खोकर दोबारा प्राप्त की जा सकती है, किंतु समय जो हाथ से निकल गया फिर कभी वापस नहीं आता, इसलिए समय को कीमती माना गया है। प्रश्न ख, महात्मा गांधी समय के विषय में क्या सोचते थे? महात्मा गांधी समय के विषय में क्या सोचते थे? उत्तर, महात्मा गांधी समय के बहुत पाबंद थे। वे सभी काम ठीक समय पर करना पसंद करते थे। महात्मा गांधी समय के बहुत पाबंद थे। वे सभी काम ठीक समय पर करना पसंद करते थे। प्रश्न ग, महात्मा गांधी ने तांगे वाले की प्रतीक्षा क्यों नहीं की? महात्मा गांधी ने तांगे वाले की प्रतीक्षा क्यों नहीं की? उत्तर, महात्मा गांधी को कहीं भी देर से पहुंचना अच्छा नहीं लगता था, इसलिए गांधी जी ने तांगे वाले की प्रतीक्षा नहीं की। महात्मा कहीं भी देर से पहुंचना अच्छा नहीं लगता था, इसलिए गांधी जी ने तांगे वाले की प्रतीक्षा नहीं की। प्रश्न घ, तांगे वाले के समय पर न पहुंचने की स्थिति में गांधी जी ने क्या किया? प्रश्न घ, तांगे वाले के समय पर न पहुंचने की स्थिति में गांधी जी ने क्या किया?
उत्तर, तांगे वाले के समय पर न पहुँचने की स्थिति में गांधी जी ने एक साइकिल ली और तेज़ी से चलाकर नियत समय पर सभा में पहुँच गए। रिपीट, तांगे वाले के समय पर न पहुँचने की स्थिति में गांधी जी ने एक साइकिल ली और तेज़ी से चलाकर नियत समय पर सभा में पहुँच गए। प्रश्न घ, इस पाठ से क्या सीख मिलती है? इस पाठ से क्या सीख मिलती है? उत्तर, इस पाठ से सीख मिलती है कि हमें हर काम समय पर करना चाहिए। इस पाठ से सीख मिलती है कि हमें हर काम समय पर करना चाहिए। उचित शब्द छांटकर वाक्य पूरे करें। मूल्यवान, देर से, महत्ता, दोहराएँ, नियमित। क, महान व्यक्ति सदैव समय की महत्ता को समझते हैं। महान व्यक्ति सदैव समय की महत्ता को समझते हैं। इसमें महत्ता भरना है। प्रश्न ख, महात्मा गांधी को कहीं भी देर से पहुँचना अच्छा नहीं लगता था। महात्मा गांधी को कहीं भी देर से पहुँचना अच्छा नहीं लगता था। इसमें क्या भरेंगे? देर से। प्रश्न ग, समय बहुत मूल्यवान होता है। समय बहुत मूल्यवान होता है। इसमें मूल्यवान भरना है। घ, जो पाठ कक्षा में पढ़ाए गए हों उन्हें अवश्य दोहराएँ। जो पाठ कक्षा में पढ़ाए गए हों उन्हें अवश्य दोहराएँ। इसमें दोहराएँ भरना है। अंगा, नियमित रूप से पढ़ाई करने वाले बच्चे कभी असफल नहीं होते। नियमित रूप से पढ़ाई करने वाले बच्चे कभी असफल नहीं होते। इसमें भरना है नियमित। होमवर्क में हिंदी पाठ तीन का प्रश्न उत्तर याद करना है। पाठ तीन का रिक्त स्थान याद करना है। From G D learn page one and two.
आज गरमई दूध लागता।